नमस्कार स्वागते आप सभी का गोल्डन इंडिया की इस ताजा वीडियो में देने वाले हैं जो कि आपको कोई जिवलर भी नहीं बताएगा अगर आपको यह जानकारी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करना और अपने चाहने वाले को फेस्बूक वाटसब इंस्टाग्राम के माध्यम से इस वीडियो को शेयर अवश्य कीजेगा चैनल को सब्स क्राइब भी कर लिजिएगा जिससे कि आपको आगे भी सोने वोर चांदी से जुड़ी हुई ताजा रेट और इसी से जुड़ी हुई जानकारी आगे मिल पाएगी तो चलिए सुरुआत करते हैं दोस्तो इस समय जब सोने का बाव 75,000 रुपे के पार जा चुका है तो ऐस में आम आदमी की जेब पर सोना बारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है जो व्यक्ति सोने को खरिद नहीं पा रहा है उनके लिए भी हम इस वीडियो में एक तरीका बताने जा रहे हैं तो चलिए उसकी सुरुआत करते हैं तो सबसे पहले तो सोना खरिदते समय किन मुद्दो का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है ध्यान से एक एक पॉइंट को आपको सुनना है नंबर एक पर है सबसे पहले केरेट को समझे सोना जो है वो अलग-अलग केरेट में आता है जैसे की 24 केरेट 22 केरेट 18 केरेट 14 केरेट और यह जो केरेट होता है इसी के आदार पर सोने क रेट होता है एक बात दिमाग में बेठा देना है कि जैसे जैसे यह केरेट कम होता है वैसे वैसे उसका बाव भी कम हो जाता है नहीं समझे तो एक उदारन के द्वारा में आपको समझाता हूँ मान लीजिए कि 24 केरेट का आज का रेट 75,000 है तो 22 केरेट का जो होगा वो 68,750 होगा 18 केरेट का आज का रेट 56,250 होगा 14 केरेट का आज का जो रेट है वो 43,750 रहेगा देखा जैसे जैसे केरेट कम होता है वैसे वैसे सोने का बाव भी कम होता जाता है अच्छा एक और चीज जिन दर्सकों को यह समझना है कि 24 केरेट के बाव से बाकी केरेट का रेट कैसे आया तो इसके लिए अलग से हमने वीडियो बना के रखा हुआ है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वहाँ जाकर आप पूरी वीडियो को देखके बाव निकाल सकते हैं अगर यहाँ पर चर्चा करने जाएंगे तो वीडियो यह बहुत ही लंबा हो जाएगा इसलिए डिटेल में नहीं जा रहें अब दूसरा सवाल यह है कि ऐसा क्यूं हुआ 24 केरेट का भी सोना होता है और 22 केरेट का भी सोना होता है फिर इन दुनों के जो रेट है भाव है इसमें इतना डिफरेंस क्यूं होता है तो केरेट के अनुसार दोस्तों सोने की जो सुदता होती है वो भी अलग अलग होती है 24 केरेट का सोना 99.99% सुद होता है गोल्ड के बिस्कीट यह जो सिक्के होते है बार होते है वो 24 केरेट में आते है इसके बाद में 22 केरेट का सोना होता है जिसमें 91.66% सोने की मात्रा होती है 18 केरेट में 75.76% सोने की मात्रा है 14 केरेट में 58.50% सोने की मात्रा होती है वैसे वैसे सोने की मात्रा भी कम होती जाती है इसी वज़े से जो रेट है वो भी कम हो जाता है 24 के अलावा जितना भी सोना होता है उसमें मिलावट होती है इसलिए उसमें सोने की मात्रा भी कम हो जाती है और बाकी दूसरी दातू में मैटल मिलाई जाता है जितने भी केरेट होते है 24 केरेट के लावा वे 24 केरेट से ही बनते है 24 केरेट में चांदी, निकल, तामबा, जिंका मिसरन करके ही 22 केरेट और 18 केरेट जैसे अलग-अलग केरेट बनाए जाते है ध्यान से सुनना कि दुनिया की कोई ताका 24 केरेट में आबूसन नहीं बना सकती है क्यूंकि 24 केरेट बहुती लचिला होता है इसलिए अगर उससे गहने बनाने जाओगे तो बन तो जाएंगे लेकिन जल्द ही तूट जाएंगे चोटी सी खरोज भी उसके उपर उबर कर दिखेगी वो इतना लचिला बनेगा कि आप दुनों हातों से उसको मोड भी सकोगे इसलिए उसी 24 केरेट में बाकी मैटल मिला जाती है जिससे कि वह ठोस और टिकाउ आबूसन बना सके इसलिए अगर आपके पास में अच्छा बजट है तो इसी केरेट का चुनाव करें या आपके उपर मिलूर करता है कि आपको कौन से केरेट में सोने की गैने बनवाने है भारत में जादातर गैने हमारे पूरवजों ने 22 केरेट में ही बनवाए थे और आज भी इसी केरेट का इस्तमाल होता है इसके बाद में दूसरा पॉइंट है मेकिंग चार्ज यानि कि आबुजन बनाने का सुल्क आम तोर पर जुवेलरी बनाने के लिए जुवेलर 5% से लगाकर 30% तक का मेकिंग चार्ज वसुल करते है लेकिन यहाँ पर द्यान देने वाली बात यह है कि जब भी आप सुने के गहने बनवाए तो डिजाइन फाइनल होने के बाद में मेकिंग चार्ज के बारे में भी जान ले जुवेलर आपके डिजाइन को बनाने के लिए कितना मेकिंग चार्ज जोड रहा है इसकी जानकारी आपको होना जरूरी है माल लो की 10 ग्राम सोनी की चैन बनवानी है 22 केरेट में 22 केरेट का भाव है 7,813 रूपए ठीक है टेक्स के साथ में और मेकिंग चार्ज माल लेते हैं कि 10 परतिसत लगाया जा रहा है उस चैन को बनाने के लिए तो इस एसाब से 7,081 रूपए मेकिंग चार्ज और मेकिंग चार्ज पर 5 परतिसत का जीएश्टी मिलाकर 354 रूपए मिलाकर 74,35 रूपए 7,435 रूपए मेकिंग चार्ज हुआ यानि कि आपको 22 केरेट की वो चैन 78,248 रूपए में मिलेगी 10 ग्राम की मेकिंग चार्ज को आप कम करवा सकते है या फिर कम मेकिंग चार्ज वाली डिजाइन को पसंद कर सकते है जिससे कि आपको फाइदा हो साधरन जुवेलरी में कम मेकिंग चार्ज लगता है जबकि बारिक डिजाइन वाली जुवेलरी में अधिक मेकिंग चार्ज लगता है इसके आदार पर आप जुवेलरी की डिजाइन तय कर सकते है हम ऐसा याद रखे कि अगर आपको कम पैसों में खरिदारी करनी है तो सिंपल डिजाइन हो सके उतना कम वजन वाली जुवेलरी बनवाए जिससे कि आपका मेकिंग चार्ट भी बच जाएगा और खर्चा भी कम आएगा मैं आपको आगे बताऊँगा वह तरीका जिससे आप कम बजेट में सोने के गेने कैसे बनवा सकते हो लेकिन अभी पॉइंट नमबर तीन की तरफ बढ़ते हैं पॉइंट नमबर तीन है बाइबेक पॉलिसी सोने के गेनों की बाइबेक पॉलिसी यानि कि अगर आप जुवेलर को सोने के गेने वापस बेचते हैं तो क्या वे बाइबेक करते हैं क्योंकि कई बार हम एक तरह की डिजाइन से उप जाते हैं तो उनी जुवेलर को गैने बेच कर एक्चेंज में नई डिजाइन की जुवेलरी खरीड लेते हैं या फिर कैस ले सकते हैं इसके बारे में आप जानकारी ले आसान तरीका यह है कि आप जो गैने खरीद रहे उसी की बाइबे कीमत उसी जुवेलर के पास से निकल वाए जिस इसका आपको ध्यान रखना है कि बड़े बड़े हीरा और नगन से जड़ित गैने नहीं खरीदने हैं अगर आपके पास में अच्छा बजेट है तो बिना हीरे और कम हीरा जड़ित गैने ही आपको खरीदने हैं क्यूंकि जब गैने खरीदते हैं तब उन हीरो और नंग का वजन भी आबुसन में सामिल हो जाता है लेकिन जब जुवेलर उनका बाइबेक करते है यानि कि जब आप ऐसे आबुसन को वापस बेचते है तब उन हीरों को निकाल कर सोने का वजन किया जाता है इसलिए हो सके उतना बिना हीरा जडित गेहने खरीदे नमबर चार सोने के गेने कौन सी जगह से खरीदे ये अकसर पूछा जाने वाला सवाल है क्योंकि कई लोगों के साथ में इस तरह के दोखादड़ी हो सकती है अंजान जगह पर रहते हैं तो उनको इतनी पहचान नहीं होती है जुवेलर की तो ऐसे समय में आप सरकारी वेबसाइट की मदद ले सकते हैं अगर आप विस्वासू और बरोसे मन जवेलर की तलास कर रहे हैं तो इसके लिए BIS Certified जवेलर को चुनना चाहिए लेकिन कौन सा जवेलर बरोसे मन दे इसका पता लगाने के लिए आप सरकारी डेटा की मदद ले सकते हैं आपको bis.gov.in की वेबसाइट पर जाना है और वहाँ पर gold और silver दोनों तरह के जवेलर की लिस्ट मिल जाएगी जो की BIS Certified है आपके सहर आपके राज्य में भी ऐसे कई सारे जवेलर है और वहाँ पर gold और silver दोनों के जो जवेलर की आपको लिस्ट मिलेगी वहाँ से आप सिलेक कर सकते हैं आपको कौन सी जगर से जवेलरी खरीदनी है चलिए आपको BIS की वेबसाइट पर जाकर इस प्रक्रिया को करके दिखाते हैं जिससे कि आपको और अच्छे से यह समझ में आए सबसे पहले BIS.gov.in की वेबसाइट पर जाना है इसके बाद मैं यहाँ पर left side में tab पर क्लिक करना है इसमें hall marking पर क्लिक करना है इसके बाद मैं वापस hall marking पर क्लिक करना है इसके बाद मैं jeweler registration scheme पर क्लिक करना है फिर list of license jeweler पर क्लिक करना है इसके बाद मैं एक page कुलेगा जिसमें थोड़ा scroll down करना है नीचे जाना है और यहाँ पर list of BIS Jewelers लिखा होगा वहाँ पर दो option होंगे gold jeweler और silver jeweler हम यहाँ पर BIS certified gold jeweler की तलास कर रहे हैं इसके उपर अभी क्लिक करते है इस पर क्लिक करने के बाद मैं manak online.in की website को लेगी यहाँ पर आपको बहुत सारे विकल्प मिलेंगे सबसे पहले तो आपको state का नाम select करना है आप जिस भी state में सोना खरिदना चाहते हैं वो select करें इसके बाद मैं district यानि की जिल्ले का नाम select करें और यहाँ पर आपको दो तरह के standard का option मिलेगा IS 1417 जो की BIS gold jeweler के लिए है और IS 2112 जो की BIS certified silver jeweler के लिए है तो हम यहाँ पर IS 1417 select करेंगे क्योंकि हमको BIS certified gold jeweler की list देखनी है इसके बाद मैं select branch वाले option में कुछ नहीं लिखना है उसको ऐसे ही रहने देना है और इसके बाद मैं capture लिखेंगे और इसके बाद मैं generate report पर क्लिक करना है तो आप देखेंगे यहाँ पर BIS certified jeweler की पूरी list आपकी राज्य आपके जिला की आपको मिल जाएगी तो दोस्तों यह एक बहुत अच्छा उपयोगी तरीका है क्योंकि इसमें जो list मिल रही है वह एक तो BIS certified jeweler की list है और दूसरा हम जो data ले रहे है वह government of India भारत सरकार की website से हमें authentic रूप से मिल रहा है तो इस तरह से हम समझदारी वाले तरीके से BIS certified jeweler की सुची में से अपने नजदीक के जवलर का नाम और address पता कर सकते है और वहाँ पर जाकर shopping कर सकते है इसके बहुत सारे फायदे है जैसे की जो jeweler BIS certified होगा उसके प्रमानिक होने की जो संभावना है वो बहुत ज़ादा है दूसरा BIS jeweler अगर कुछ भी गलत करता है आपके साथ में कुछ भी उल्टा सिदा होता है तो आप उसकी सीधी complain कर सकते है पांचवे पॉइंट की चर्चा कर लेते हॉल मार्किंग और पक्का बिल इसके बाद में चट्टा पॉइंट है बजेट फ्रेंडली केरेट दोस्तो जिस तरह से अभी सोने के जो रेट बढ़ रहे है इसका असर आम आदमी की जेब पर भी पढ़ रहा है महेंगे होते जा रहे सोने की कीमत की वज़े से हर बैक्ती सोना नहीं खरिद पा रहा है जबकि साधी वया जैसी रसम में सोने के गहने खरिदना जरूरी है तो ऐसे समय में आपको रसम निबाने के लिए सोने के गहने भी खरिदने पढ़ रहे है और सोना आपके बजेट के बाहर भी हो गया है तो उन लोगों के लिए बजेट फ्रेंडली केरेट करिदने पर विचार करना चाहिए बजेट फ्रेंडली सोना करिदने के लिए आपको कम केरेट का चुनाव करना पड़ेगा क्योंकि जब आप कम केरेट का चुनाव करेंगे तो आपको सोने का रेट कम चुकाना पड़ेगा अब यह जो टॉपिक है कि कैसे कम केरेट में सोने के गेनों की खरिदारी करे जिससे की बढ़ते हुए भाव का असर आपकी जेब पर ना पड़े और आपका काम भी हो जाए तो यह टॉपिक जो है थोड़ा लंबा है इसलिए हमने इसका एक अलग से कुछ महीनों पहले वीडियो बनाया था जो कि आपके द्वारा बहुत ही पसंद किया गया जिन दर्सकों ने वह वीडियो नहीं देखा है उस वीडियो की डिस्क्रिप्श समय बहुत ही काम आने वाले है अपने चाहने वाले दोस्तों मित्रों के साथ में इस वीडियो को फेस्बूक वाट्सअप इंस्टाग्राम के जरीए शियर अवश्य कीजिएगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल भी मत बुलिएगा और कमेंट में अपने सह बैहर का नाम सिटी का नाम जरूर लिखेगा आपका कोई सवाल है तो भी आप पूछ सकते हैं इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा क्योंकि इस तरह की जानकारी आपको कोई जवेलर नहीं बताएगा जो की हम आगे आपको इस तरह की जानकारी उपलब्द करवाते र आप टरंग